हरे कृष्णा, राधे राधे। श्री ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज हम ज्येष्ठ मास महात्म्य के 26वें अध्याय की कथा सुनेंगे। सभी पहले की अध्याय चैनल पर अपलोडेड है, आप वहां जाकर उन्हें सुन सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कथा। स्कंद जी ने कहा, है ऋषियों, व्यास जी बोले कि हे राजा युधिष्ठिर, तदंतर कुछ समय के बाद नारद जी का बताया हुआ वह समय नज़दीक आ गया। जो कुछ भी नारद जी ने बताया था वो सावित्री के हृदय में निरंतर बना रहता था। सावित्री प्रतिदिन समय की गणना कर रही थी। वह तीन रात्रि का व्रत धारण करके रात दिन एक ही आसन पर बैठी रही और चौथे दिन इस व्रत की समाप्ति करूंगी, ऐसा उसने मन में निश्चय किया। राजा द्रुमदसेन अपनी पुत्र वधू का दुख साध्य नियम सुनकर दुखी हो गए और स्वयं उठकर सावित्री के पास आए और उन्होंने कहा कि हे राजपुत्री, तुमने यह अति कठिन नियम का प्रारंभ किया है। स्कंद जी कहते हैं, हे ऋषियों, तीन दिन का समय बहुत कठिनता से बीतने योग्य है, क्योंकि तीन दिन में अपने पति की मृत्यु का कारण जानकर इसी बीच में उस तपस्विनी ने तीन दिन का व्रत नियम लिया था। उसको यह निश्चित था कि चौथे दिन उसका पति मर जाएगा। इसी पर प्रकार से सत्यवान कुठार यानी कुल्हाड़ी और पिटक यानी पिटरिया टोकरी लेकर लकड़ी लेने के लिए वन को चला गया। उस सत्यवान को वन में जाता हुआ देखकर सावित्री ने कहा कि हे मानद, आज आप मेरे कहने से वन में मत जाइए और यदि आपको जाना ही है तो मैं भी आपके साथ चलूंगी। तब सत्यवान ने कहा कि हे श्रुश्रेणी, मैं स्वतंत्र नहीं हूँ, मेरे माता पिता से पूछ लो। तब यदि वह कहें तब तुम मेरे साथ चलना। पति के ऐसा कहने पर वह कमल नेत्री अपने सास ससुर के पास गई और उनके चरणों में प्रणाम करके कहने लगी कि मैं वन देखने के लिए जाना चाहती हूँ, आप मुझे आज्ञा दीजिए। मेरा मन मेरे पति के साथ वन जाने को कह रहा है। सावित्री के ऐसे वचन सुनकर राजा द्रुमदसेन ने कहा कि हे भद्रे, हे सुव्रते, तुमने व्रत किया है, उसके पारण का समय है, उसका पारण करो, उसके पारण के बाद ही तुम वन जा सकती हो। तब सावित्री कहने लगी कि हे तात, मैंने रात्रि को चंद्रोदय होने के बाद भोजन का नियम किया है और हे तात, आज मैं अपने पति के साथ वन देखना चाहती हूँ। मुझे अपने पति के साथ वन में किसी प्रकार का कष्ट नहीं होगा। ऐसी बातें सुनकर राजा द्युमत्सेन बोले कि हे पुदी, हे सुमद में, जैसा तुम चाहती हो फिर वैसा ही करो। हे मुनीश्वर, सावित्री सास ससुर को प्रणाम करके सत्यवान के साथ मन वन को चल दी। वह मनस्विनी बार बार अपने पति की ओर देख रही थी। कभी कभी वह अपने पति की ओर देखती, कभी विकसित पुष्पों वाले वृक्षों की ओर, कभी सुंदर फलों वाले वृक्षों से व्याप्त उस वन को देखती। उस वन में वृक्षों के नाम पूछती हुई और कभी कभी मृग समूह को देखती हुई वह सावित्री भीतर से हृदय में कांप रही थी।
उस वन में जाकर सत्यवान ने शीघ्र ही फलों को लेकर काष्ठ को भी ले लिया और एक बोझ बांधकर तैयार कर लिया। वह साध्वी पतिव्रता वट वृक्ष के समीप बैठकर ही पिटारी को फलों से भरने लगी और सत्यवान उस काष्ठ को कुठार से फाड़ने लगा। इसी बीच में सत्यवान के सिर में बहुत तेज दर्द होने लगा और वह सावित्री से बोला कि शूल के समान कांटों से मेरा सिर तो फटा जा रहा है, मैं तुम्हारी गोद में सिर रखकर थोड़ी देर सोना चाहता हूँ। वह विशालाक्षी मनस्विनी सत्यवान की मृत्यु का समय उपस्थित समझकर उसी स्थान पर बैठ गई। सत्यवान भी सावित्री की गोद में अपना सिर रखकर सो गया। तब तक वहां पर कृष्ण पिंगल का एक पुरुष आया। यहाँ पर ज्येष्ठ मास महात्म्य के छब्बीसवें अध्याय की कथा समाप्त हो जाती है। हरे कृष्णा, राधे राधे।